सबक नंबर छः, स्वराज कायम करने का है। इस सबक का पहला नुक्ता है रायरेश्वर का मंदिर। रायरेश्वर का ये मंदिर पूना के जुनूब मगरिब में बड़ी सुहानी जगह पर वाक़ है। सन ईस्वी 1645 में वहाँ एक गैर मामूली वाक़या पेश आया। शिवाजी महाराज और कुर्ब जवार की वादियों में रहने वाले कुछ मावले वहाँ जमा हो गए। प्यारे बच्चों, इस इससे पहले के सबक में हमने मावलों के बारे में मालूमात हासिल किए थे कि मावले कौन थे। ये मावले शिवाजी महाराज के बचपन के दोस्त थे। अब इस घने जंगलों में झाड़ियों से घिरे हुए इस सुनसान मंदिर में वो क्या मशवरे कर रहे थे? वो श्री शंकर से कौन सी मुराद मांग रहे थे? स्वराज कायम करने का अहद। इसकी दूसरी हेडिंग है हमारी नौजवान शिवबा की जोशीली बातें। प्यारे बच्चों, यहाँ पर शिवबा शिवाजी महाराज के लिए इस्तेमाल किया गया है। शिवाजी महाराज और मावले बच्चे रायरेश्वर के मंदिर में क्यों जमा हुए थे? क्योंकि शिवाजी महाराज इनसे अपनी दिल की बात कहना चाहते थे कि कब तक हम दूसरों के रहम व करम पर जीते रहेंगे। हमारे अतराफ गैरों की हुकूमतें हैं, इनमें आए दिन लड़ाइयाँ होती रहती है। इन लड़ाइयों में हमारे ही लोग मारे जाते हैं, ख़ानदान की ख़ानदान उजड़ जाते हैं, मुल्क बर्बाद होता है। इतना सब कुछ बर्दाश्त करने के बावजूद हमें इसका क्या फल मिलता है? फ़क्त गुलामी। हम ये सब कब तक बर्दाश्त करते रहे? दूसरों के लिए कब तक अपनी आप, अपने आप को कुर्बान करें? तुम ही बताओ, क्या जागीर और वतनदारी के लिए सब हम ये सब हम यूं ही जारी रहने दें? शिवाजी महाराज ये तमाम बातें बड़े जोश से कह रहे थे। इनका चेहरा दिली जज्बा से टिमटिमा रहा था। बोलते बोलते वो रुक गए और अपने नौजवान साथियों की तरफ देखने लगे। रायरेश्वर के मुकाम पर जमा होने वाले नौजवान मावले महाराज की बातें सुनकर जोश और वलवले से भर गए। इन्हें एक नई रोशनी मिली। इनमें से एक नौजवान बोला, कहो छोटे राजा कहो, हम सब हमसे अपनी दिल की बात कहो, तुम जो कहोगे वही करने के लिए तैयार है। सारे बहादुर और जोशीले नौजवानों ने एक आवाज़ में कहा, हाँ राजे कहो, तुम जो कहोगे हम करेंगे। ज़रूरत पड़ने पर हम अपनी जान भी कुर्बान कर देंगे। इसलिए शिवाजी महाराज ने एक बड़े काम का बेड़ा उठाया। बेड़ा उठाना यानी कोई काम करने का ठान लेना, अब मुझे ये काम करना ही है। इसलिए शिवाजी महाराज ने स्वराज कायम करने का बेड़ा उठाया था।